हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल. आज मैं आपको बताने वाला हूँ Wings phantom 430 को आप कैसे रीसेट कर सकते हो। काफ़ी लोगों के मेरे पास कमेंट और मैसेज आए हैं तो इसको सर रीसेट कैसे करना है। सबसे पहले आप इसको केस को ओपन करेंगे, इसके दोनों टी डब्ल्यू एस को आप केस में से निकाल लेंगे और निकालने के बाद आपने जब ये कनेक्ट किया होगा Bluetooth डिवाइस अपने Mobile से, देखिए मैं कर रहा हूँ जैसे वैसे ही कीजिएगा आप। Bluetooth में जाइएगा, Bluetooth में जाने के बाद phantom जहाँ कनेक्ट लिख के आ रहा है वहाँ कोने पे लिख के आएगा, टैप करेंगे जब आप forget the device, इसको आपको फॉरगेट कर देना है। और ये फॉरगेट करने के बाद आपको इसका Bluetooth भी ऑफ कर देना है। Bluetooth ऑफ करने के बाद आप अपने टी डब्ल्यू एस को पाँच बार जल्दी जल्दी टैप करेंगे जहाँ टच कंट्रोल होते हैं, दोनों लाइट आपकी चालू होंगी। इसके बाद आपको ये केस में डाल देना है, फिर ये लाइट आपकी ऑन होगी। और ध्यान रखिए जब आपकी ये केस में डालने के बाद लाइन लाइट ऑन ना हो तो समझ लीजिए आपका ये टी डब्ल्यू एस फॉर्मेट हो गया है। जैसे कि अभी कोई लाइट आपकी शो नहीं हो रही है, इसको हम दोबारा निकालेंगे तब शो होगी, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। इसको निकालने के बाद हम अपने Bluetooth में जाएंगे, Bluetooth में जाने के बाद सर्चिंग करेंगे, सर्चिंग में phantom 430 दिखाएगा, इसको हमको connect कर लेना है। जैसे कि आप देख सकते हैं ये connect भी हो गया है और फॉर्मेट भी हो गया है। इसमें जब दिक्कत आती है, जब एक आपका earbuds काम नहीं कर रहा हो, एक में आवाज़ आ रही है दूसरे में आवाज़ नहीं आ रही है, तो आप इसको आराम से रीसेट कर सकते हो। बहुत ही ईजी प्रोसेस है। चलिए अब दूसरा केस देखते हैं। दूसरे केस में ये होता है कि लोग कहते हैं इसको सर हम पता कैसे चलेंगे चार्ज है कि नहीं है। इसको मैं आपको बताता हूँ इसका फुल चार्ज करने का तरीका क्या है। जैसे हमने केस में ये डाल दिए अपने earbuds, तो आप देखिए ये लाइट है ये जल रही है। इसका मतलब ये है कि केस के अंदर हमारे जो earbuds हैं वो चार्ज हो रहे हैं, जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं ये चार्ज हो रहे हैं। अब हमको चार्जिंग केबल लगा के पता चलना है कि भाई ये चार्ज हो गया तो कैसे पता चलेगा। इसका सिंपल सा तरीका है, जब आप अपने चार्जर से आप इसको connect करोगे, देखिए एक बार दिखाता हूँ, ये connect हो चुका है और ये लाइट आपकी ब्लिंक हो रही है, मतलब जल रही है बुझ रही है। तो इसका मतलब ये है कि आपके टी डब्ल्यू एस अभी चार्ज हो रहे हैं। और ये जब फुल चार्ज हो जाते हैं तो उसकी जो लाइट है वो जलना और बुझना बंद कर देती है, जैसे कि आप देख सकते हैं अभी लाइट हल्की से ब्लिंक हो रही है और जब आपका ये ब्लिंक पूरा हो जाए तो समझ लीजिएगा ये फुल चार्ज हो चुके हैं और ये लाइट ऑटोमेटिकली दो या तीन मिनट बाद ऑफ हो जाती है। चलिए ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा।